Himachal प्रदेश में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव है, लेकिन चुनावों से पहले ही सत्ता पर काबिज BJP को हार का डर सताने लगा है, क्योंकि प्रदेश में हर पांच सालों में सत्ता में बदलाव की परंपरा है। लेकिन इस बार भी BJP सत्ता में वापसी का सपना देख रही है, तो वहीं कांग्रेस भ्रष्टाचार, घोटालों और महंगाई पर BJP को घेर रही है। प्रदेश में इस बार आम आदमी पार्टी की मौजूदगी भी कांग्रेस और BJP का खेल बिगाड़ सकती है। तो अब क्या है BJP की नई रणनीति, देखते हैं इस रिपोर्ट। Himachal प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले BJP ने अपनी रणनीति बदल दी है। खबरों की माने तो पार्टी पहले पूर्व मुख्यमंत्रियों शांता कुमार और पीके धूमल के सहारे वोट बटोरने की फिराक में थी, लेकिन अब BJP प्रदेश की कमान राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा को सौंप दी है, जिसका नजारा कांगड़ा में हुई रैली में देखने को मिला, जहां नड्डा मुख्य चेहरे के तौर पर पेश किए गए, जबकि BJP के दोनों वरिष्ठ नेता तस्वीर से गायब थे। कांगड़ा में हुई रैली में BJP ने दोनों मुख्यमंत्रियों धूमल और शांता कुमार से दूरी बना के रखी थी। इस दौरान शांता कुमार पालमपुर में थे और नड्डा ने भी उनके आवास पर पहुंचकर मुलाकात की। इसके अलावा रैली के लिए कांगड़ा में भी लगाए गए पोस्टर में मुख्य रूप से नड्डा और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के चेहरे का इस्तेमाल किया गया था। खास बात यह है कि Himachal प्रदेश BJP अध्यक्ष का गृह राज्य है। पार्टी ने कांगड़ा में रोड शो और रैली के दौरान न ही पूर्व मुख्यमंत्रियों के नाम का खास उपयोग किया और न ही मौजूदगी दिखाई। कहा जा रहा है कि BJP शायद ठाकुर और नड्डा समेत अगली पीढ़ी के नेताओं के नाम पर आगामी विधानसभा चुनाव के लिए वोट मांगना चाहती है। Himachal प्रदेश में BJP दो धड़ों में बढ़ चुकी है, जिसमें से एक की अगुवाई शांता कुमार करते हैं और दूसरे की कमान धूमल के पास थी। एक और जहां कुमार का समूह कांगड़ा संसदीय क्षेत्र में मजबूत था, वहीं धूमल समूह की जड़ें हमीरपुर क्षेत्र में गहरी थी। इसके अलावा दोनों पूर्व सीएम के राज्य में कई वफादार भी हैं। धूमल के बेटे Anurag Thakur केंद्रीय मंत्री हैं और उनकी राजनीति राष्ट्रीय स्तर पर सीमित है। साथ ही वो राज्य की राजनीति में खास दखल नहीं रखते हैं। अब नड्डा को मौजूदा सीएम ठाकुर का मजबूत समर्थक माना जाता है। हाल ही में उन्होंने राज्य के सीएम चेहरे को लेकर जारी अटकलों पर विराम लगा दिया। उन्होंने राज्य में चुनाव से पहले सत्ता में परिवर्तन नहीं होने की बात कही थी। शिमला में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में नड्डा ने कहा था कि राज्य में BJP जयराम ठाकुर के नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी। अगर पूर्व सीएम शांता कुमार और पीके धूमल से नड्डा किनारा करते हैं तो ये BJP पर उल्टा भी पड़ सकता है। तो वहीं प्रदेश में कांग्रेस भी इस बार मजबूती से BJP के लिए चुनौतियां पेश कर रही है। वहीं आम आदमी पार्टी की मौजूदगी भी BJP के सपनों पर पानी फेर सकती है। लेकिन ये तो साफ है कि इस पहाड़ी राज्य में BJP फिलहाल बैकफुट पर है, क्योंकि जयराम ठाकुर को लेकर जनता में खासी नाराजगी है। अब J.P.Nadda BJP का कितना बेड़ा पार करते हैं ये तो चुनावों के बाद ही पता चलेगा, लेकिन Himachal में सियासी सरगर्मियां काफी तेज हैं। db live ki report.